हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका NeedleCraft With PS में। तो सबसे पहले मैंने अस्तर का कपड़ा ले लिया है। ऊपर से ढाई इंच पे निशान लगाएंगे, देखिए, और नीचे से हम तीन इंच पे निशान लगाएंगे चौड़ाई में। देखिए तीन इंच पे निशान लगा लिया है मैंने। अब स्केल की सहायता से इसे मिला देंगे। देखिए अब इन निशानों को मिलाते हुए हम मटका गला का शेप देंगे। देखिए मैंने मटका गला का शेप दिया है। अब इस निशान से हम एक और निशान लगाएंगे ढाई इंच पे। देखिए ढाई इंच पे मैंने निशान लगा लिया है। अब इतनी ही लंबाई में मैं कमल की पंखुड़ियाँ बना लूँगी। देखिए एक साइड पे मैंने डिज़ाइन बना दिया है। अब दोनों साइड पे ऐसे ही डिज़ाइन बना लेना है। अब मैंने मेन फैब्रिक के ऊपर अस्तर के कपड़े को पिनअप कर दिया है, देखिए, और नीचे भी मैं इसकी पंखुड़ियाँ बना लूँगी, जिससे ये बिल्कुल कमल के फूल जैसा दिखेगा। अब इस निशान के ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। देखिए बाहर की तरफ ही बस सिलाई लगाना है, जिसे काट के निकाल देंगे हम। देखिए जैसे मैं काट रही हूँ बिल्कुल ऐसे ही बस सिलाई लगाना है, क्योंकि इसको पलटना भी है, तो बस ऊपर ऊपर ही सिलाई लगाना है। सिलाई को बचाते हुए डिज़ाइन की कटिंग कर लेंगे। देखिए बिल्कुल ऐसे ही। अब हल्का हल्का हम कट लगा देंगे हर कोनों पे, और जहाँ भी गोलाई है वहाँ पे कट लगा देंगे छोटा छोटा। बहुत ही आराम से कट लगाना है, जिससे कि सिलाई पे कट ना लगे, एकदम किनारों पे ही कट लगाना है। इससे जब हम फोल्ड करेंगे तो डिज़ाइन बहुत ही अच्छे से बन जाएगा। देखिए अब मैंने कट लगा दिया है, तो अब हम इसे पलट लेंगे, जिससे कि सिलाई अंदर की तरफ हो जाएगी। देखिए मैंने पिन निकाल के और इसे पलट लिया है। कोनों को निकालते हुए पलट देंगे। देखिए अब हम अस्तर की तरफ से ही जितना डिज़ाइन मैंने बनाया है उन सभी के ऊपर एक सिलाई लगा लेंगे और फिर लेस लगाएंगे। देखिए लेस बिल्कुल ऐसे ही लगाना है जैसे मैं लगा रही हूँ, एकदम सीधा लेस नहीं लगाना है, क्योंकि इसमें बहुत जगह कट करना पड़ेगा लेस को। तो देखिए जैसे मैं लेस लगाई हूँ बिल्कुल ऐसे ही लेस लगाना है। मैंने सभी डिज़ाइन के ऊपर लेस लगा दिया है। अब गले के किनारे किनारे पे लेस लगा देंगे। जो हमने मटका डिज़ाइन बनाया था उसी के ऊपर लेस लगा देंगे। देखिए बिल्कुल ऐसे ही लेस लगा देना है।
लेस से ही ये पूरा जो भी डिज़ाइन बना है, ये बहुत ही खूबसूरत दिखता है। अब मैं चौक से ऐसे छोटे छोटे लाइन बना रही हूँ इन फ्लावर के बीच में। अब इनके ऊपर ही जो लाइन मैंने बनाया है, इनके ऊपर ही मैं दो दो बार सिलाई लगा लूँगी। देखिए, ऐसे ही मैं पूरे फ्लावर के बीच में सिलाई लगा लूँगी। देखिए, मैंने सिलाई लगा ली है। अब मैं छोटे छोटे मोती लूँगी। मोतियों को जो सिलाई मैंने लगाया है, उनके बिल्कुल टॉप के ऊपर मोती को लगा देना है सुई धागे की मदद से। देखिए, जिससे ये फ्लावर बहुत ही खूबसूरत दिखेगा। देखिए, बिल्कुल ऐसे ही मोती लगाना है सिलाई के बिल्कुल टॉप पे। ऐसे ही मैंने सारे मोतियों को लगा लिया है और डिज़ाइन बिल्कुल कंप्लीट है। देखिए, thanks for watching.